आपने देखा बच्चों कभी-कभी आपके घर में बिजली का मिस्त्री आता है आपका पंखा खराब हो जाता है पानी चलाने का पंप खराब हो जाता है कूलर खराब हो जाते हैं तो आपको बोलता है कि आपके इस उपकरण का कंडलेंसर खराब हो गया है तो यह कंडलेंसर क को ही उन लोग कंडेंसर या केपिसीटर कहते हैं तो आप देखेंगे कूलर के भीतर का कंडेंसर मिक्सी के भीतर का कंडेंसर और पंखे के भीतर का कंडेंसर ये अलग-अलग प्रकार के कंडेंसर होते हैं जिने हम संघारितर कहते हैं अब इस अध्याय में हम विभिन प्रकार के संघारित्रों और उनकी धारिताओं के बारे में अध्यान करेंगे जब उस बिजली के मिस्त्री को वांचित धारिता का संघारित्र नहीं मिलता है तो वह अलग-अलग धारिताओं के संघारित्रों को आपस में जोड़ता है और किस प्रकार से जोड़ेगा इसे हम संघारि सेप्टरों के प्रकार संगारित्रों की धारिता और संगारित्रों के संयूजन के बारे में अध्यब करेंगे साथ ही एक ऐसी मशीन के बारे में पढ़ेंगे जिसके द्वारा की जिसे हम वाज्टी graph generator कहते हैं तो आईए अब हम देखते हैं संघारित्रों के प्रकार और उसकी धारिता संघारित्र वह उसका सिद्धान condenser and its principle संघारित्र वह युक्ति है जिसके द्वारा किसी चालक के आकार आकृति या आयतन में परिवर्तन किये बिना उसकी धारिता बढ़ाई जा सकती है माना की पी एक प्रिथक्रत चालक प्लेट है जिसे धन आवेश दिया जाता है इसके समीब दूसरा अनावेशित चालक प्लेट क्यू लाने पर प्रेरण द्वारा क्यू के निकट वर्ती तल पर बद रिण आवेश तथा दूर वर्ती तल पर स्वतंत्र धन आवेश उत्पन हो जाता है प्रेरित बद रिण आवेश चालक पी के विभव को कम करने का प्रयास करता है जबकि प्रेरित स्वतंत्र धन आवेश पी के विभव को बढ़ाने का प्रयास करता है परंतु बद्ध रेन आवेश P के जादा निकट है अथा उसका प्रभाव अधिक पड़ता है फल सरूप चालक P का विभव कम हो जाता है और सुत्र C बराबर Q बटे V के नुसार चालक की धारिता बढ़ जाती यदि Q का संबंद प्रित्वी से कर दिया जाए तो प्रेरित स्वतंत्र धन आवेश प्रित्वी में चला जाता है और Q पर केवल बद्ध रिन आवेश ही बचा रहता है जैसा की सलग्न चित्र में दिखाया गया है अतर चालक P का विभव और कम हो जाता है फल सरूप उसकी विद्युद धारिता बढ़ जाती है इसी प्रकार अब यदि प्लेट Q को प्लेट P के बहुती नजदीक लाएं तो विभव वी का मान और कम हो जाता है जिससे धारिता और बढ़ जाती है और यदि उसे दूर ले जाया जाए तो विभव बढ़ जाता है तथा धारिता कम हो जाती है अर्थात चालक की धारिता में इच्छा नुसार परिवर्तन किया जा सकता है इस पस्ट है कि किसी आवेशिच चालक के समीप पृत्वी से संबंदेत अन्य चालक को लाने पर आवेशिच चालक की धारिता बढ़ जाती है दो चालकों के इस संयोजन को ही संघारित्र कहते हैं यही संघारित्र का सिध्धान्त है पी वा क्यू को संघारित्र की प्लेटें कहते हैं दोनों प्लेटों के बीच या तो वायू रहती है अत्वा विद्युत्रोधी पदार्थ जैसे अब्राग, कागाज, तेल या काज आधी रग दिये जाते हैं संघारित्र को चित्र में दो समाना अंतर रेखाऊं और उसकी धारित्र को बीच में C लिखकर दर्शाते हैं माना की संघारित्र की पहली प्लेट P को Q आवेज देने पर उसका विभव V1 हो जाता है तथा प्लेट Q को रिन Q आवेज प्रेरित होने पर उसका विभव V2 हो जाता है तो P वा Q के बीच V1 तर बराबर V1-V2 अता संघारित्र की धारिता C बराबर Q बटे V1-V2 यदि V1-V2 बराबर एक हो तो संघारित्र की धारिता C बराबर Q अता किसी संघारित्र की धारिता उस आवेज के आंकिक मान्य के तुल्य होता है जो प्रिथक्त्रत प्लेट को देने पर दोनों प्लेटों के मद्य उत्पन विभ्वांतर में इकाई की वृद्धि करते संघारित्र की धारिता को प्रभावित करने वाले कारक factors affecting the capacity of condenser पहला प्लेट का छेत्रफल संघारित्र की प्लेटों का अचेत्रफल जितना अधिक होगा उसकी धारिता उतनी ही अधिक होगी प्लेटों के बीष्ट के माध्यम पर यदि संगारित्र की प्लेटों के मध्य के पारुतांक वाला माध्यम रख दें तो उस संगारित्र की धारिता वायू में धारिता की के गुना हो जाती है C माध्यम में संगारित्र की धारिता बराबार के गुनित संगारित्र की वायू में धारिता C वायू मुल्यांकन के प्रश्ण प्रश्ण पहला चालक की धारिता से आप क्या समस्ति हैं? उसका ऐसा ही मातरक वा विम्य सुत्रा लिखिए प्रश्ण दू धारिता का भौतिक महत्व लिखिए प्रश्ण तीन धारिता के CGS वा MKS मातरक में संबन लिखिए प्रश्ण चार चालक की धारिता को प्रभावित करने वाले कारक लिखिए प्रश्ण पाँच संघारित्र क्या है? उसका सिध्धान्द लिखिए संघारित्र के प्रकार Types of Condenser संघारित्र मुख्य रूप से तीन प्रकार के हैं किसी समानांतर प्रकार संघारित्र में दो बड़ी समतल एक दूसरे के परस पर समानांतर चालक पत्टिकाएं होती हैं जिनके बीच में प्रथकन मतलब दूरी कम होता है हम सरप्रथम दो पत्टिकाओं के बीच माध्यम में रूप में निर्वास सीको लेते हैं माना कि प्रत्यक पट्टिका का छेत्रफल ए तथा उनके बीच की दूरी दी है। पहली पट्टिका पर आवेश क्यप्टल क्यू देते हैं जो उस पर एक समान रूप से वित्रित हो जाता है। जिसके फल्सरूप नजदीक रखी पट्टिका पर प्रेरण द्वारा बद्ध रिन आवेश तथा दूर भाग पर पट्टिका दो को स्वतंत्र धन आवेश आता हैं जिसे प्रत्विक्रित कर देते हैं। चुंकि पट्टिका के बीच की दूरी उसके छेत्रफल की तुलना में बहुत कम है। आता हम एक समान आवेश घनत्व सिग्मा को अनन समतल जादर के विद्ध छेत्र की तिवरता के परिणाम सिग्मा बटे टू एफसलान जिरो का उप्योग कर सकते हैं। जहां सिग्मा प्रती एककाई छेत्रफल पर आवेश अथा सिग्मा बडाबर क्यू बटे ए है। возможность पठ्टिका का प्रिस्ट आवेश घनत्व बड़ाबर सिग्मा बटे टू एफसलान जिरो। दूसरी पठ्टिका दो का प्रिस्ट आवेश घनत्व बड़ाबर माइनस पहली प्लेट है, ये समानांतर प्लेट संगारितर की दूसरी प्लेट है, इन दोनों प्लेटों के बीश्ट की दूरी स्मॉल डी है, प्लेटों का छेत्रफल केप्टल ए है, हम इस पहली प्लेट को धन आवेश देते हैं वह इस पर एक समान रूप से वित्रित हो जाता है जिसके फल सरूप इसके नजदीक जो दूसरी पट्टी का तू रखी हुई है इस पर प्रेरण के द्वारा रिन आवेश आजाता है जिसको बद रिन आवेश कहते हैं इस स्वतंद्र धन आवेश को हम प्रित्वी से जोड़ देते हैं इन दोनों प्लेटों के बीच एक समान विद्युच्छेतरा जाता है और इस प्रकार से बल रिखाएं जलती है परंतु किनारों पर बल रिखाएं इस प्रकार से मोड़ जाती है अर्थात कहने को तो हम कह रहे हैं इसका विद्युच्छेतर एक समान होता है परंतु किनारों पर वह नहीं हो पाता चुंकि हम इसमें कंडिशन लेते हैं जो दूरी डी है इसका वर्ग छेतरफल एक ही तुलना में बहुत कम है इसलिए विद्युच्छेतर क्या रहेगा नियत रहेगा तो पहली प्लेट के कारण वाहिय च्छेतर एक ही वाला है वाहिय च्छेतर एक पर तिवरता पहली प्लेट के बाहर यह जो च्छेतर एक है वाहिय च्छेतर एक पर तिवरता इवन जो है वह पहली प्लेट और दूसरी प्लेट प्लेटों के कारण ले लेते हैं तो यह होता है शिगमा बटे 2 Epsilon नट जो सिगमा है वहाँ आवेश घनत वह जिसका आमान Q बटे यह होता है प्रती काई छेत्र फल पर आविश दूसरी प्लेट में चुकि इस पर रिन आविश है तो उसका हो जाएगा माइनस सिग्मा बटे टू एपसलाना तो यह जीरो हो जाएगा वाई यह छेत्र पट्टि का दो के नीचे का छेत्र E2 बराबर फिर पहली पट्टि का माइनस दूसरी पट्टि का इन दोनों का विद्यू छेत्र जीरो आ रहा है परन्तु दोनों पट्टि का के मद्य छेत्र E बराबर सिग्मा बट्टे 2 एपसलान नाट प्लस सिग्मा बटे टू एपसलों नाट छेतर निकालने के यहाँ पर यह काई धनाविश रखतें यह काई धनाविश को इदर प्रतिकर्शित करेगा और यह इसको क्या करेगा आकर्शित करेगा तो परिणामी छेतर इस तरफ हो जाएगा इस प्रकार से E equal to 2 सिग्मा बटे 2 Epsilon not into A विद्युच्छेतर की तिवरता धनात्मक पट्टिका से धनात्मक पट्टिका की ओर है इस प्रकार दो पट्टिकाओं के बीच विद्युच्छेतर इस्थानी कृत हो जाता है तथा यह एक सिरे से दूसरे सिरे तक एक समान होता है परिमित छेतर की पट्टिकाओं के लिए पट्टिकाओं की बाहरी सीमा के निकट यह लागू नहीं होता है पट्टिकाओं के किनारों पर छेतर रेखाएं बाहरी की ओर मुड जाती है इस प्रभाव को छेत्र का उपांत प्रभाव कहते हैं इससे यह संकेत मिलता है कि समस्त पठिका पर प्रिष्ट आवेज धनत्व सिग्मा जथात रूप से एक समान नहीं होता तथा पी D स्केर बहुत छोटा है छेत्रफल A के लिए ये प्रभाव काफी दूर के छेत्रों में उपेक्षी है तथा वहां समीकरण तीन के अनुसार होता है अब एक समान विद्धि छेत्र के लिए विववांतर पठिकाओं के मध्य बराबार तिवरता गुनित दूरी अब अपने को विववांतर निकालना है विववांतर बराबर तिवरता गुनित दूरी तो समीकरण तीन से तिवरता का मान रख दीजे क्यू बटे एप्सलोन नाट इंटू ए और दूरी है दोनों प्लेटों के बीच के आप देखरें टी इसलिए धारिता सी बराबर क्यू बटे के विवन माईनस विटू को किंडे बटे कर देंगे आपका हुज्या का अपकीㅋㅋ इसी यह हम कहते है समानांतर प्लेट संगारितर की धारिता तो यह समानांतर प्लेट संगारितर की धारिता का विंजक है जबकि दोनों प्लेटों के बीच माध्यम वायू है दोनों प्लेटों के बीच माध्यम वायू है तो धारिता का मान C बराबर Epsilon naught A बटे D इस प्रकार से धारिता देखिए प्लेटों के छेत्रफल पर निर्भाल है जितना जादा छेत्रफल होगा उतना अधिक धारिता होगी और दोनों प्लेटों के बीच की दूरी जितनी कम होगी उतना अधिक इसके धारिता का मान होगा यदि आप दोनों प्लेटों के बीच कोई माध्यम रखना चाहें के पार विद्यतांक वाला तो ये के गुना हो जाती है धारिता के एप्सलोन नॉट ए बटे टी तो ये माध्यम में धारिता है ये वायू में धारिता ये माध्यम के पारित्तांग वाला विद्धितुरोधी माध्यम आपने रखा है धारिता पर परावैद्युत का प्रभाव किसी वाय छेत्र में परावैद्युतों के बहवार के बारे में जानकारी के बाद आईए अब हम यहाँ देखें कि किसी समानांतर प्रटिका संगारित्र की धारिता किसी परावैद्युत की उपस्थिरी द्वारा किस प्रकार उपांत्रित होती है पहले की भाती यहाँ भी हमारे पास दो बड़ी प्रटिकाएं हैं जिनमें प्रत्यक का छेत्रफल ए है एक दूसरे से दीद दूरी द्वारा प्रत्थक हैं पट्टिकाओं पर आवेश प्लस माइनस Q है जो कि आवेश घनत प्लस माइनस सिगमा जां सिगमा बराबर Q बटे A के अनुसार है जब दोनों पट्टिकाओं के बीच निरवात है तब E0 बराबर सिगमा बटे एपसलोन नॉट तथा हारिता C0 है तो C0 बराबर Q बटे V0 V0 का मान रखेंगे हम और E0 का तो आप देखें यहां पर मान हो जाएगा एपसलोन नॉट इंटू A बटे D इसके पस्चात हम उस प्रकरण पर विचार करती हैं जिसमें दोने उपटिकाओं के बीच समस्थ छेत्र को किसी पारविद्युद द्वारा भर दिया गया है छेत्र द्वारा समस्त पराविद्युद धुरूइत हो जाता है तथा जैसा की उपड़ इसपष्ठ किया जा चुका है यहां प्रभाव दो आविशिद चाद्रों पराविद्युद के प्रिष्टों पर छेत्र के अभिलमवत के समतुल्य हैं जिनके प्रिष्ट स्थति में परावेद्युत में विद्युत छेत्र उस प्रक्रण के अनुसार होता है जिसमें पक्तिकाओं पर नेट आवेश धनत्वा प्लस माइनस सिगमा माइनस सिगमा पी होता है अर्थात ई बराबर सिगमा माइनस सिगमा पी बटेग एप्सलोन नॉट अता पट्टिकाओं के स्रों पर विभांतर वी बराबर तिवरता गुनेत दूरी समीकरण तीन से मान रखेंगे ए का सिगमा माइनस सिगमा पी बटेग एप्सलोन नॉट इंटो डी रेखिक परावध्यतों के लिए हम उपेक्षा करते हैं कि सिगमा पी ए नॉट अर्था सिगमा के अनुक्रमान पाती हूँ इस प्रकार सिगमा माइनस सिगमा पी भी सिगमा के अनुक्रमान पाती है तथा ह हम लिख सकती हैं कि σिगमा माइनस सिगमा पी बराबार सिगमा बटे की यहां के माध्यम का परावयद्युत है जिसका मान एक से अधिक है इसलिए विभुवांतर वी बराबर सिग्मों डी बटे एप्सलोन नॉट इन्टु के हमने यहाँ पर मान रखा है सिग्मा का मान Q बटे एक डी एप्सलोन नॉट इन्टु के पट्टिकाओं के बीच परावेद्यत होनी पर इसलिए धारिता C बरा एपसलान नाट Q इंटू D बट एक A एपसलान नाट इंटू K Q Q डिवाइड हो जा रहा है तो ये A एपसलान नाट के इंटू A उपर चल देगा नीचे बच जाएगा D इसको हम एपसलान नाट इंटू K को माध्यम का परावेजितां कहते हैं जिसे एपसलान के द्वारा दर् किसले के बराबर एपसलान बटे एपसलान नाट को परावेजितां कहते हैं जैसे कि पहले ही बताय जा चुका है एक आमान एक से अधिक होता है इस प्रकार किसी पदार्थ का पारविद्यतांग एक कारक है जिसके द्वारा जब किसी संघारितर की पट्टिकाओं के बीच कोई पराविद्यत पदार्थ पूनता भर दिया जाता है तो उसके धारिता के मान में निर्वात के मान से विद्धी हो जाती है यद्य पी हम समानांतर पट्टिका संगारित्र के प्रक्रण के लिए समीकरण नौ उपर पहुंचे हैं तथा पी यहां हर प्रकार के संगारित्रों उपर लागू होता है तथा वास्तों में इसे व्यापक रूप में किसी पदार्थ के परावैद्युत की परिभासा के माना की पी और क्यू दो समानांतर प्लेटें संगारित्र की दो प्लेटें हैं जिनके बीच की दूरी दी है प्रत्यक प्लेट का छेत्रफल ए है दोनों प्लेटों के बीच के परावैद्युतांग की टी मोटाई वाली प्लेट उनके समानांतर रखी गई है इस प्रकार दो प्रेटों के मद्य टी मोटाई का परावेद माध्यम तथा दी माइनस टी मोटाई की वायुपरत है जैसा कि सलग्न चित्र में दर्शाए गया है प्लेट पी को इसमाल क्यू आवेश देने पर क्यू के समीव पर्तितल पर प्रेरित रिण क्यू आवेश बद्ध हो जाता है तथा दूर भाग पर प्रेरित धन आवेश स्वतंद्र है जिससे प्रित्वी क्रित कर देते हैं यदि आवेश का प्रिष्ट घनत सिगमा बराबर क्यू बटे ए समीगरण एक है यह समानांतर प्लेट संगारित्र की पहली प्लेट पी है जिसको हम क्यू आवेश देते हैं इनका छेत्रफल ए है एक दूसरी प्लेट जो इसके नजदीक रखी गई है क्यू इस पर प्रेरण के द्वारा प्रेरित धनावेश आजाता है जिसको हम प्रित्वी क्रित कर देते हैं दोनों प्लेटों के बीच माध्यम वायू है दूरी डी है अब हम इन दोनों प्लेटों के बीच के पार विद्यतांग वाला टी मोटाई का पदार्थ रख रहे हैं एक पारविद्युत माध्यम रख दिया जिसका पारविद्युतांग K है और इसकी थिकनेस T है तो माध्यम हो गया T मोटाई का इसलिए Y हो जाएगी D-T में तो आवेश प्रिष्ट घनत आपको बताया जा चुका है आवेश प्रिष्ट घनत तो मतलब प्रतिकाई छेत्रफल पर आवेश सिग्मा बराबार क्यू बटे दोनों प्लेटों के मध्य तिवरता बाहर में आपने देखा था इधर और इधर तिवरता जिरो थी तो मध्य में तिवरता आई थी वायू में पहरे निकालेंगे इधर बराबर सिग्मा बटे एप्सलान नाट दोनों प्लेटों के मध्य माध्यम में तिवरता माध्यम में तिवरता ई मिडियम या आपका हुजागा सिग्मा के पार विदितांक वाला पदार था के से डिवाइड हो जाती है तिवरता घड जाती है अब प्लेट प्लेटों पीवा क्यों के मध्य विवांतर निकालना है तो ये भी वायू में प्लस माध्यम में विवांतर तो ये वायू में विवांतर के लिए तिवरता गुनित दूरी शिगमा बटे एपसलोन नाट इंटो डी शिगमा बटे के एपसलोन नाट दी माइनस टी तो ये आपका शिगमा बटे एपसलोन नाट बाहर निकल जाएगा तो आपका लेगा दी प्लास यह वायू तो D-T में है, स्वारी वायू जो है D-T में, माध्यम है T में तो यह आपका हो जाएगा D-T प्लस T बटे K किलियर हो जाएगे, वायू में विब्वानता तो तिवरता गुने दूरी तो वायू में दूरी D-T है, माध्यम T मोटाई का है तो इसलिए T आगया आपका, तो E-M का मान रख दिया, दो वायू तीन से मान रखे, E-NOT और E-M का तो यह आपका हो जाएगा T बटे K किन्तू सिगमा बराबर Q बटे तो यह आपका हो जाएगा Q बटे EPSILON NOT D-T प्लस T बटे इसलिए धारिता C बराबर Q बटे V1 तर दोनों प्लेटों के बिच V1 तर V1 माइनस V2 आपके निकाला है समीकरन नंबर 4 चार से मान रखेंगे तो C बराबर Q बटे V1 माइनस V2 का मान रखेंगे तो यह निकाला Q अपॉन EPSILON NOT A D-T प्लस T बटे Q को Q से डिवाइड करेंगे तो C इकल तो आपका हो जाएगा EPSILON NOT A बटे D-T प्लस T बटे K तो यह था आपका जब प्लेटों के बीच आंशिक माध्यम हो और आंशिक वाईव हो यदि इसी प्रकार देखिए यदि आपने T1 मोटाई का K1 पारविद्यतांक वाला पदार्थ रखा T2 मोटाई का K2 पारविद्यतांक वाला पदार्थ और T3 मोटाई का K3 पारविद्यतांक वाला पदार्थ है तो C इक्वल टू Epsilon नाट इंटू A D माइनस से सब घड़ जाएंगे T1 प्लस T2 प्लस T3 प्लस यह हो जागा T1 बटे के 1 प्लस T2 बटे के 2 कितने भी माध्यम रख सकते हैं पर सब के लिए सुतर ही रहेगा अब देखे इस समीकरण से यदि पूरा वायू हो पूरा वायू तो T बराबर 0 तो C बराबर Epsilon नाट इंटू A यदि पूरा माध्यम हो तो D बराबर T तो C बराबर Epsilon नाट इंटू A D माइनस D प्लस D बटे के तो यह D D 0 हो जाएगा D माइनस D तो यह जाएगा Epsilon 0 A बटे D बटे K तो इस प्रकार से K Epsilon नाट A बटे D तो यह आशिक वाला यदि आप सुत्रयाद करते हैं तो इससे माध्यम का भी बन जाएगा वायू का भी बन जाएगा संघारित्रों का संयोजन combination of capacitor जब आवश्यक धारिता के संघारित्र उपलब्द नहीं होते हैं तो दो या दो से अधिक संघारित्रों का संयोजन विभिन प्रकार से करके आवश्यक धारिता का संघारित्र प्राप्ट करते हैं या मुख्यता दो प्रकार का होता है समानांतर क्रम संयोजन या पार्शक्रम संयोजन दूसरा स्रेणी क्रम संयोजन आईए हम पहले देखते हैं समानांतर क्रम संयोजन या पार्शक्रम संयोजन पैरलल कॉम्मिनेशन आप एपिसिटर सलग्न चित्र में दो संघारित्र समान अंतर क्रम या पाश्व क्रम में संयोजित किये गए हैं। इस प्रक्रण में दोनों संघारित्रों पर समान विभुवांतर वी अनुप्रेक्ट किया गया है। परन्तु संघारित्र एक की पट्टिका पर आवेश प्लस माइनस क्यूवन का परिमा संघारित्र दो की पट्टिका पर आवेश प्लस माइनस क्यूटू का परिमा समान होना आवश्यक नहीं है। माना की पहले संगहारित्र की धारिता C1 वा दूसरे संगहारित्र की धारिता C2 है पहले संगहारित्र की प्लेट पर आविश Q1 बराबर C1 V की दूसरे संगहारित्र की प्लेट पर आविश Q2 बराबर C2 समान अंतर क्रम संयोजन है विभाव समान है आविश अलग अलग है यदि संयोजन की धारिता C वह आविश Q और विभान तर V है तो Q बराबर Q1 प्लस Q2 Q बराबर C इंटू V Q1 का मान C1 V Q2 का मान समीगरण दोसे C2 V तो C V बराबर C1 प्लस C2 V तो C बराबर C1 प्लस C2 इस तरह समान अंतर क्रम संयोजन में परिणामी धारिता उनके अलग अलग धारिताओं का योगफल होती है और परिणामी धारिता बढ़ जाएगी जब भी आपको परिणामी धारिता जादा चाहिए तो हमारे को समान अंतर क्रम संयोजन करना चाहिए अता है समान अंतर क्रम संयोजन में संयोजन की परिणामी धारिता रत्येक संगारित्र की धारिता का योग है इस संयोजन में परिणामी धारिता बढ़ जाती है तथा सबसे बड़े धारिता के संघारित्र से भी अधिक होती है यदि एन संघारित्रों को पार्श्वक्रम या समानांतरक्रम संयोजन के लिए प्रभावी धारिता C है तो C बराबर C1 प्लस C2 प्लस C3 प्लस C4 देश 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 Cn होगी जां C1, C2, C3, C4, Cn विबिन संघारित्रों की धारिता है यदि C धारिता के N संघारित्र समानांतरक्रम संयोजन में हैं तो परिणामी धारिता बराबर C प्लस C प्लस C N बर बराबर N इंटू C जहां N संघारित्रों की संख्या और C प्रत्यक संघारित्र की धारिता है इस तरह जब भी हमें धारिता का मान जादा चाहिए हमें संघारित्रों का समानांतरक्रम संयोजन करना चाहिए स्रेणी क्रम संयोजन स्रीश कॉम्बिनेशन सलग्न चित्र में दो संघारित्र जिनकी धारिता C1 वा C2 है उन्हें आपस में स्रेणी क्रम में संयोजित किया गया है C1 की बाईं तथा C2 की दाईं पट्टि का बैटरी के दो तर्मिलों से संयोजित है तथा उन पर धन क्यू तथा रिन क्यू आवेश है इसका आर्थ है C1 की दाईं पट्टि का पर रिन क्यू आवेश तथा C2 की बाईं पट्टि का पर धन क्यू आवेश है यदि ऐसा नहीं है तो संघारित्र की दोनों पट्टि का पर नेट आवेश सुन्ज नहीं होगा इसके प्रणाम सरूप C1 तथा C2 को स्योजित करने वाले चालक में कोई विद्यू छेत्र होगा तथा C1 वा C2 में आवेश उस समय तक प्रभाईत होगा जब तक की C1 तथा C2 पर नेट आवेश सुन्ज नहीं होगा तथा C1 वा C2 को स्योजित करने वाले चालक में विद्यू छेत्र सुन्ज नहीं होता अता स्योजन में प्रत्येक संगारित्र का दोनों पट्टि का परावेश प्लस माइनस यू समान होता है संगारित्र C1 तथा C2 के सिरों पर विद्यू छेत्र करमश V1 वा V2 का योग होगा C1 के सिरों पर विद्यू अंतर V1 बराबर Q बटे C1 स्योजन है इसलिए विद्यू अलग अलग होगा आवेश समान होगा C2 के सिरों पर विद्यू अंतर V2 बराबर Q बटे C2 स्योजन की धारिता C विद्यू विद्यू अवेश क्यों हो तो V बराबर Q बटे C बराबर V1 प्लस V2 तो Q बटे C V1 का मान अप समीकरण 1 V2 का मान समीकरण 2 समीकरण 3 में मान रख दीजे Q बटे C1 Q बटे C2 या Q अपान C Q को कॉमन निकाल दिया 1 अपान C1 प्लस 1 अपान C2 डिवाइड हो जाएगा Q Q तो 1 अपान C एकल टू 1 अपान C1 प्लस 1 अपान C2 लग उत्तम ले लिजे तो C1 इंटू C2 यह जागा C2 प्लस C1 यसलिए 1 अपान C एकल टू C1 प्लस C2 बटे C1 C2 या C एकल टू C1 C2 बटे C1 प्लस C2 इस तरह परिणामी धारिता जो है परिणामी धारिता का व्युतक्रम अलग अलग विद्यु धारिताओं के विद्क्रमों का योग होता है इसलिए सिरेनी क्रम में परिणामी धारिता खट जाती है तो जब भी हमारे को धारिता कम चाहिए तो सिरेनी क्रम से योजन वांचित धारिता के संगारिता से कम धारिता का संगारितर चाहिए तो स्रेणी क्रम संयोजन करना चाहिए और वांशे धारिता से ज्यादा धारिता का संगारितर चाहिए तो सम्मानांतर क्रम संयोजन करना चाहिए आता स्रीनी क्रम संयोजन में परणामी विद्युधारिता का वित्रम प्रत्येक संघारितर की विद्युधारिता के वित्रमों के योगफल के तुल्य होता है इस संयोजन में परणामी धारिता घड़ जाती है तथा परणामी धारिता सबसे कम संघारित्र से भी कम धारिता होती है यदि C1, C2, C3, डैस, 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 यन धारिता के एन संघारित्र स्रेनी करम में जैसा सलग्न चित्र में से योजित हैं तो परणामी धारिता एक बटे C, बराबर एक बटे C1, धन, एक बटे C2, धन, एक बटे C3, डैस, डैस, एक बटे Cn यदि C धारिता के N संघारित्र स्रेनी करम में जुड़े हैं तो परणामी धारिता बराबर C, बटे N होगी